नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pathshala Railway Exams में। बच्चों, आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे, आज मैंने एक स्पेशल मैराथन लगाई है और ये मैराथन पहले तीन बच्चों के लिए आप सुन लीजिए, है ना। आपको पता है कि जो लेथ मशीन होती है, ये इससे क्वेश्चन भर भर के पूछे जाते हैं। आप fitter, Turner, Machinist किसी भी ट्रेड से लेथ मशीन से क्वेश्चन आना ही आना है। इवन पांच छह क्वेश्चन तुम्हारा लेथ मशीन से बन जाता है, है ना। तो मैं आज आप लोगों को टॉप 50 क्वेश्चन के तहत पूरी की पूरी लेथ मशीन को कवर करने वाला हूं, है ना। अगर आप लोग alp technician की तैयारी कर रहे हैं, GDCE Exam की तैयारी कर रहे हैं जो कि एग्जाम डेट घोषित हो चुकी है, या फिर बार्क स्पेशल की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। पूरा देखने के बाद मैं दावा करता हूं कि आपके एग्जाम में 4 से जो 5 क्वेश्चन लेथ मशीन के आने वाले हैं वो गलत नहीं होंगे। वो क्वेश्चन आपको इसी क्लास से देखने को मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, टॉप 50 क्वेश्चन। अच्छा, उससे पहले आप लोगों को मैं एक और बात बता दूं, बहुत सारे बच्चे दिवाली के ऑफर का वेट कर रहे थे, तो दिवाली का ऑफर अनाउंस हो चुका है। आप लोग इनके दाम देख लीजिए, जो हमारे पास इंडिविजुअल बैचेस है, कॉम्बो है, है ना। आप तो ये वाले दाम देख लीजिए। उसके बाद हमारे पैकेज के दाम, जैसे कि alp technician का 750 में हो चुका है, जीडीसी का 750 में हो चुका है। उसके अलावा देखो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे बेसिक साइंस की डिमांड कर रहे थे, वो 399 भी हो चुका है, अभी तक 499 था, ठीक है। फिर इसके अलावा हमारे पास इंजीनियरिंग ड्राइंग साइंस कॉम्बो, यानी हर एक चीज में डिस्काउंट आ चुका है। बच्चों, जब भी कभी आप लोगों को, क्योंकि ये डिस्काउंट हमारा 10 तारीख से लेकर 15 तारीख के बीच में है, तो अगर आप लोग इस ऑफर का लाभ उठाना चाहते हैं, यानी 10 से 15 तारीख के बीच में ये और लाभ उठाना चाहते हैं, तो आपको करना क्या है दोस्तों मेरे, सबसे पहले आपको माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो आप प्ले स्टोर पे जाएंगे, माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद जब भी कभी आपको जो भी बैच ज्वाइन करना है उस बैचेस में क्लिक कीजिएगा, और क्लिक करने के बाद योडी 10 ये कूपन कोड लगाएंगे, और योडी 10 कूपन कोड लगाने के बाद ये सारे के सारे जो डिस्काउंट है वो सारे एक्टिवेट हो जाएंगे। आप खुद देखिए कि हर एक चीज में सबसे बड़ा डिस्काउंट इस समय दिवाली के समय दिया है, और ये डिस्काउंट 50% 75% तक का भी है। ओके, तो आप देखिए ना, जब कूपन कोड लगाएंगे योडी 10 कैपिटल में लिखिएगा, अप्लाई के बटन पे क्लिक कीजिएगा। अप्लाई के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको सारे डिस्काउंट बहुत खतरनाक तरीके से दिखाई दे रहे। उसके अलावा हम लोग शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। मैंने कहा ना कि 50 क्वेश्चन के तहत मैं आपको पूरा लेथ मशीन पढ़ाने वाला हूं। पहला क्वेश्चन देखिए, what is the face plate use to hold. बहुत बढ़िया सवाल। आपने लेथ मशीन पढ़ा होगा तो लेथ मशीन में टर्म होता है एसेसरीज। एसेसरीज में आप बताइए कि फेस प्लेट का इस्तेमाल हम लोग क्यों करते हैं, है ना। तो याद रखना ये जो फेस प्लेट है वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है।
और लेथ मशीन में ये जो फेस प्लेट होती है बच्चों, ये अनियमित आकार के जॉब को पकड़ती है, यानी इरेगुलर जॉब को पकड़ती है, जिसका आकार जो है अनियमित होता है। तो जितने भी हमारे अनियमित आकार के जॉब होते हैं बच्चों, उनको हम लोग फेस प्लेट के द्वारा पकड़ा जाता है। तो आंसर इसका किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए वाले उत्तर के साथ जाएगा, इरेगुलर जॉब के साथ जाएगा। ठीक है, एक चीज और मैं आपको बता दूं, ये एसेसरीज है लेथ मशीन की। क्या है? एसेसरीज। बच्चों लेथ मशीन में एसेसरीज वह डिवाइस होती है जो वर्कपीस या जॉब को होल्ड करती है। तो वर्कपीस या जॉब को होल्ड करने वाली डिवाइस एसेसरीज कहलाती है। उन्हीं में से एक एसेसरीज होती है फेस प्लेट, इरेगुलर जॉब को पकड़ती है। चलो नेक्स्ट आइए बच्चों, अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोला जा रहा है, लंबी जॉब को बीच में लटकने से कौन सी युक्ति सहारा देती है? देखो होता क्या है कि जब लेथ मशीन में हम लोग मशीनिंग करते हैं तो कई बार क्या होता है कि लेथ मशीन में मशीनिंग करते समय हमें लंबे जॉब को पकड़ना होता है। देखिए जैसे कि ये मान लीजिए हमारा बहुत लंबा जॉब है, है ना, तो इस लंबे जॉब को हमें पकड़ना है। तो लंबे जॉब को पकड़ने के लिए हमें बीच में सहारा देने की जरूरत पड़ती है बच्चों, जिससे कि ये जॉब बेंड ना हो सके, मुड़ ना सके। तो जो सहारा दिया जाता है ना, बस इन्हीं सहारा को हम लोग क्या नाम से जानते हैं बच्चों, इन सहारा को बोलते हैं टेट। टेट को कई बार हिंदी इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं स्टडी। क्या बोला जाता है? स्टडी, है ना। तो लंबी जॉब को बीच में से लटकने के लिए कौन सी युक्ति सहारा देती है? तो कह देना वो स्टडी या टेट सहारा देती है, ऑप्शन नंबर डी। दो तरह की स्टडी होती है, एक होता है तुम्हारा ए, स्टडी रेस्ट, मतलब एक होता है ए, रेस्ट स्टडी, एक होता है फॉलोअर स्टडी। ठीक है, आप चाहो तो इसको रेस्ट स्टडी भी कह सकते हो। ये जो दिखाई दिया है बच्चों, ये रेस्ट स्टडी है, मतलब ये स्थिर रहता है। और दूसरा ये जो स्टडी दिखाई दिया है ये फॉलोअर रेस्ट है, follower rest, follower rest. Okay, तो दो तरह के रेस्ट होते हैं, एक होता है स्टडी रेस्ट, है ना, और दूसरा होता है फॉलोअर रेस्ट। बच्चों स्टडी रेस्ट क्या होता है, ये लगाया जाता है तुम्हारा कैरेज में। किसमें लगाया जाता है बच्चों? ये लगाया जाता है कैरेज में। और आपको पता है ये, सॉरी कैरेज नहीं बोलिए, बेड बोलिए, माय मिस्टेक। ये किसमें लगाया जाता है? ये बेड में लगाया जाता है। आपको मैं बता दूं बेड स्थिर अवस्था में रहता है, इसलिए स्टडी रेस्ट स्थिर अवस्था में रहता है। स्टडी रेस्ट में ध्यान रखना तीन तरह के, कितने तरह के? तीन तरह के जबड़े होते हैं। तो इस, इस स्टडी रेस्ट में कितने जबड़े होते हैं? तो कह देना तीन जबड़े होते हैं, तीन जबड़े होते हैं बच्चों। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं यहां पर, सॉरी यहां पर तीन नहीं, यहां दो जबड़े होते हैं। यहां पर कितने जबड़े होते हैं? दो, ये जबड़ा नहीं है। यहां पर कितने जबड़े होते हैं? सब दो जबड़े होते हैं, दो। जबकि अगर बात यहां पर हम लोग करते हैं फॉलोअर रेस्ट की, तो बच्चों फॉलोअर रेस्ट जो है वो कहां लगाया जाता है? तो कह देना वो लगाया जाता है कैरेज में। बच्चों कैरेज में लगाया जाता है और इसमें कितने जबड़े होते हैं? तो कह देना इसमें जबड़े होते हैं तीन। तो दो तरह के रेस्ट होते हैं। अब ये कैरेज में क्यों लगाया जाता है? क्योंकि इसे ना अपने जॉब के साथ आगे पीछे होना होता है।
तो जॉब के पास साथ आगे पीछे चलता रहता है, मतलब जैसे जैसे कैरेज आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आगे पीछे बढ़ता रहता है, इसीलिए इसको फॉलोअर रेस्ट कहते हैं। ठीक है, तो आंसर बताइए किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी वाले उत्तर के साथ जाएगा। नेक्स्ट आइए अगला बच्चों, अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड, बहुत प्यारा सवाल, ध्यान से पढ़िएगा क्या बोला जा रहा है। टम्बलर गियर यूनिट में कितने गियर होते हैं? सर टम्बलर गियर यूनिट में बताइए कितने गियर होते हैं। तो याद रखना टम्बलर गियर में देखो एक ये, ये और ये, इस तरह से तीन गियर का जो सेट होता है बच्चों, इन्हीं तीन गियर के सेट को बताइए हम किस नाम से जानते हैं? सर इन्हीं तीन गियर के सेट को टम्बलर गियर मैकेनिज्म कहते हैं। टम्बलर गियर का काम पता क्या होता है? अगर कोई पूछे कि टम्बलर गियर का काम क्या है, तो कहना इसका काम होता है लीड स्क्रू की दिशा, लीड स्क्रू की, है ना, लीड स्क्रू की दिशा बदलने में। तो लीड स्क्रू की घूमने की जो दिशा होती है सर, लीड स्क्रू की घूमने की दिशा बदलने में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? टम्बलर गियर मैकेनिज्म का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो बताइए इस सवाल का सही आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी वाले उत्तर के साथ जाएगा। टम्बलर गियर में तीन गियर लगे होते हैं मेरे भाई। नेक्स्ट अगला, खराद का स्पेसिफिकेशन में यह सम्मिलित नहीं है। देखो जब भी कभी हम लोग लेथ मशीन को पढ़ते हैं तो सबसे पहले हमें लेथ मशीन का स्पेसिफिकेशन समझना होता है कि लेथ मशीन को जब आप मार्केट में लेने जाओगे तो क्या कह के लोगे, है ना। तो बोला जा रहा है कि लेथ मशीन के स्पेसिफिकेशन में क्या शामिल नहीं है। पहला आंसर लेथ की पूर्ण लंबाई, बिल्कुल ये तो शामिल हो रही होगा, है ना। लेथ कितनी लंबी लेना चाहते हो डिपेंड करता है। केंद्रों के बीच की दूरी बिल्कुल एकदम सही, लेथ के सेंटर्स के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए जिससे कि आप लंबे से लंबा कौन सा जॉब पकड़ सकते हो, है ना। स्पिंडल की गति के आधार पर लेथ मशीन नहीं आती, मैं पहले बता दूँ स्पिंडल की गति के आधार पर लेथ मशीन नहीं आती। जॉब को अधिकतम व्यास जो टेरेस पे घुमा कर टर्न किया जा सके इस पर भी लेथ मशीन आती है। कि जॉब का अधिकतम कितना व्यास है जिसको आप पकड़कर अपने जॉब को घुमा सकते हो, इस पर भी लेथ मशीन आती है। लेकिन लेथ मशीन का आधार स्पिंडल की गति नहीं होता, स्पिंडल की गति नहीं होता, इस बात को याद रखिएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आइए, ये मैंने डायग्राम दिखाया है ना, जैसे कि आप देखो सबसे पहला पॉइंट होता है ओवरऑल लेंथ, आप यहां से देखिए ये छठवां नंबर दिखाई दे रहा है, अरे ये ये छठवां नंबर, छठवां नंबर दूसरा है, एक और होता है ओवरऑल लेंथ, फिर ये सेंटर टू सेंटर लेंथ होती है, हाँ, फिर इसके बाद सेंटर की ऊंचाई होती है, बेड से सेंटर की ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से घूमने का डायमीटर क्या होना चाहिए जिसको आप स्विंग डायमीटर कहते हैं। तो पांच से छह तरीके कह सकते हो मेजरमेंट होते हैं जिसके आधार पर लेंथ का स्पेसिफिकेशन किया जाता है, है ना। चलो आ जाइए नेक्स्ट बच्चों, अगला सवाल देखिए क्या है, पांचवा नंबर, सिरेमिक कटिंग टूल क्या होते हैं?
बच्चों याद रखना जो सिरेमिक कटिंग टूल है वो एल्यूमिनियम ऑक्साइड और बोरॉन नाइट्रेट के बनाए जाते हैं, है ना। सिरेमिक के जो टूल है वो aluminium oxide plus boron nitrate, तो बोरॉन नाइट्रेट के बनाए जाते हैं हमारे कौन, कह सकते हो कि एल्यूमिनियम स्टार, क्या नाम है, सिरेमिक। तो सिरेमिक जो है वो बोरॉन नाइट्रेट और एल्यूमिनियम ऑक्साइड के बनाए जाते हैं। ध्यान रखना सिरेमिक के टूल जो होते हैं वो भंगुर होते हैं, इंपैक्ट लोड लगने पर तुरंत टूट जाते हैं। इसीलिए जब भी कभी सिरेमिक का टूल बनाते हैं तो टूल की छोटी सी टिप बनाते हैं, छोटी सी टिप बनाते हैं। तो लिखा है कि अवेलेबल एज अ टिप, एकदम सही। Low bonding strength and brittle, ये भी एकदम सही है। और बच्चों ये एल्यूमिनियम ऑक्साइड के पाउडर से बनाए जाते हैं, ये भी एकदम सही है। इसलिए इस सवाल का सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ उपरोक्त सभी, है ना। वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल देखिए, निम्न में से किस चक में जॉब सबसे अधिक मजबूती से बना होता है? सर इन्होंने बोला है कि आप मुझे उस चक का नाम बताइए जिसमें जॉब सबसे अधिक मजबूती से बना होता है। अब सुनो ध्यान से बच्चों, इसमें थ्री जा चक है, फोर जा है, दो जा है, कॉलेट है। याद रखिएगा जितने ज्यादा जबड़े होते हैं मजबूती उतनी ज्यादा होगी हमारे जॉब पे। तो आप मुझे बताओ इनमें से कौन सा जबड़े में ज्यादा जबड़े हैं? तो कह देना फोर जा में देखो जबड़ों की संख्या ज्यादा है, इसीलिए सबसे ज्यादा मजबूती से बंधा हुआ जो जॉब हो रहा वो हमारा फोर जा में होगा, है ना। चलो ऑप्शन नंबर बी नेक्स्ट है। यदि आप विषम, विषम मतलब इरेगुलर, विषम आकार के जॉब पर फेसिंग के लिए खराद करना चाहते हैं तो बताइए आप जॉब को किन निम्न में से किसमें पकड़ेंगे? फिर वही टॉपिक, सर आपने विषम आकार बोल दिया, विषम आकार का मतलब इरेगुलर, जिसका कोई आकार फिक्स ना हो, मतलब अनियमित आकार का हो। तो याद रखिएगा ये जो हमारा फेस प्लेट होता है ना, फेस प्लेट, ये आपके अनियमित आकार के जॉब को पकड़ता है, अनियमित आकार के जॉब को, याद रखिएगा अनियमित आकार के जॉब को पकड़ता है, है ना। मैंडल, बच्चों ध्यान रखना, मैंडल जो होता है वो खोखले जॉब को पकड़ता है। कैसे जॉब को पकड़ता है? तो कह देना ये खोखले जॉब को पकड़ता है। तो फिलहाल इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहिए। लंबे जॉब जिसमें हम चाहते हैं कि आसानी से टर्निंग प्रोसेस हो सके, तो लंबे जॉब को ध्यान रखना केंद्रों के बीच में पकड़ा जाता है, है ना। तो लंबे जॉब को हम लोग हमेशा केंद्रों के बीच में पकड़ते हैं। और जो हमारे छोटे जॉब होते हैं, छोटे ना बोलकर आप एक और चीज बोलिए, सर्कुलर छोटे। तो अगर हमारे पास सर्कुलर और छोटे जॉब है तो याद रखिएगा वो कहां पकड़े जाते हैं सर, वो थ्री जा चक में पकड़े जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जाएगा क्योंकि अनियमित आकार बोला जा रहा था। आठवां नंबर बच्चों, आठवां नंबर बोला जा रहा है खराद का उपयोग मुख्य रूप से किस सतह में किया जाता है? साफ साफ देखिए इन्होंने बोला मुख्य रूप से। तो याद रखिएगा खराद का मेन इस्तेमाल क्या होता है, जैसे कि मैंने आपसे कहा मेरे पास ये कोई जॉब है, तो खराद यानी टर्निंग मशीन का उपयोग मेनली हम टर्निंग प्रोसेस करने के लिए करते हैं। और टर्निंग प्रोसेस का मतलब होता है कि इसकी जो ये सतह है, इस सतह को बोला जाता है कर्व सतह। तो कर्व सतह की सफाई करने के लिए सर, कर्व सतह की सफाई करने के लिए हम लोग मेनली टर्निंग प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं, कर्व सतह की सफाई करने के लिए। अब इन्होंने मेनली बोला है इसीलिए ऑप्शन नंबर बी जाएगा, है ना। हम लोग मेनली टर्निंग मशीन का उपयोग टर्निंग प्रोसेस के लिए करते हैं, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट बच्चों, नौवां नंबर सवाल बोला जा रहा है कि फेसिंग ऑपरेशन में किस प्रकार के फीड की आवश्यकता होती है। बच्चों जब आप लोग फेसिंग करते हो या टर्निंग करते हो तो कैसी फीड देते हो बताइए। जैसे कि मैंने कहा मेरे पास ये कोई जॉब है, है ना, ये कोई जॉब है। सर जब आप लोग टर्निंग प्रोसेस करते हैं, टर्निंग, तो टर्निंग में हम टूल यहां लगाते हैं, है ना, और टूल यहां लगाने के बाद ऐसे चलाते हैं। तो बच्चों जब भी कभी अपने टूल को लंबाई के पैरेलल चलाते हैं, लंबाई के कैसा चलाते हैं, पैरेलल चलाते हैं, उसको बोलते हैं अनुदैर्ध्य फीड। क्या बोला जाएगा उसको? अनुदैर्ध्य फीड। और जब भी कभी अपने जॉब को सर लंबाई के परपेंडिकुलर चलाते हैं तो बताइए उसको कैसी फीड बोला जाएगा? सर उसको बोला जाएगा क्रॉस फीड। अनुप्रस्थ ना लिखकर इसको क्रॉस लिखिए, क्रॉस फीड। अब आप बताओ इन्होंने प्रोसेस कौन सा पूछा? सर इन्होंने प्रोसेस पूछा फेसिंग। तो फेसिंग में बताइए हम लोग कौन सी सरफेस को फिनिश करते हैं? तो कहना फेसिंग में हम लोग इस सरफेस को फिनिश करते हैं, तो जॉब ऐसी चलाना होगा। तो फेसिंग करते समय हम बताइए कैसी फीड देना चाहेंगे? सर क्रॉस फीड देना चाहेंगे, ऑप्शन नंबर बी वाला उत्तर होगा, है ना। तो काफी आसान सा सवाल था लेकिन कई बार गलत हो जाता है। अब अगला सवाल इस बात का है कि टर्निंग करते समय कैसे फीड की आवश्यकता होती है। ये तो मैंने अभी समझाया आपको कि फेसिंग में क्रॉस, टर्निंग में अनुदैर्ध्य, है ना। तो टर्निंग करते समय बताइए किस तरह के फीड की आवश्यकता होती है। तो टर्निंग करते समय हम लोग फीड जो इस्तेमाल करते हैं वो अनुदैर्ध्य यानी लॉन्गिट्यूडनल फीड का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर ए वाला उत्तर। नेक्स्ट आइए ग्यारहवां, बच्चों ग्यारहवां नंबर सवाल बोला जा रहा है कि what type of surface can be prepared by lathe. Lathe के द्वारा कैसी सरफेस का निर्माण किया जाता है। अब देखो इन्होंने मुख्यतः नहीं बोला, इसीलिए आप बोलना चाहे वो फ्लैट हो, चाहे सिलिंड्रिकल हो, चाहे कर्व हो, आप किसी भी सरफेस का इस्तेमाल कर सकते हैं उसमें लेथ मशीन में। लेकिन अगर ये मुख्यतः बोल देता तो हमें आंसर लगाना पड़ता सिलिंड्रिकल, है तो। और आंसर देखो लास्ट वाला ऑप्शन इस बार उपरोक्त सभी भी दिया है, ऑल ऑफ दीज दिया है, इसीलिए मैंने इसका आंसर ऑल ऑफ दीज लगाया। टर्निंग प्रोसेस में हम लोग मतलब लेथ मशीन के द्वारा कोई भी चीज इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसी भी सरफेस हो। बारहवां नंबर देखिए, half nut lever. Half nut lever समझते हैं ना <laughs> बच्चों, जब भी कभी आप लोग चूड़ी काटते हो, क्या काटते हो? चूड़ी। तो चूड़ी काटते समय आपको हाफ नट लीवर दबाना होता है। Half nut lever half nut lever क्या करता है कि आपके कैरेज को लीड स्क्रू के साथ जोड़ देता है, है ना।
तो किसमें प्रयोग करते हैं? कैरिज टू अंदर फीड देने के लिए, चूड़ी काटने के लिए, क्रॉस फीड को अंदर, नहीं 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 नहीं, ये सब गलत है। चूड़ी काटने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हाफ नट लीवर का इस्तेमाल बताइए कहां करते हैं हम लोग? कह देना चूड़ी काटने के लिए करते हैं, ऑप्शन नंबर बी वाला उत्तर होगा। नेक्स्ट, मोर्स टेपर क्या होता है बच्चों? याद रखना जो हमारा लेथ मशीन होती है ना, तो लेथ मशीन का जो सेंटर होता है ना, जैसे मैंने कहा ये लेथ मशीन हो रही है और लेथ मशीन का ये रहा सेंटर, तो याद रखना लेथ मशीन के इस सेंटर में हम लोगों को एक टेपर देना होता है। क्या देना होता है? टेपर। आप देखो ये टेपर है हल्का सा, और लेथ मशीन के इस सेंटर के लिए सेंटर एंगल 60 डिग्री होता है। लेकिन अगर टेपर की बात करते हैं तो टेपर होता है वन इन ट्वेंटी, और लेथ मशीन का जो सेंटर होता है बच्चों उसमें कैसा टेपर दिया जाता है, तो कह देना वहां पर जो टेपर होता है दोस्त मेरे वो होता है Morse standard taper. Sir Morse standard taper ये तुम्हारा कह सकते हो टेपर होता है, है ना। तो आंसर इसका वन इन ट्वेंटी के साथ जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी के साथ। और लेथ मशीन के सेंटर में कैसा टेपर दिया जाता है वो आप याद कर सकते हैं। आगे आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14। उससे पहले देखो मैं बता दूं, ALP technician में जो हमारा अभी एनडब्ल्यूआर का रिजल्ट आया था उसमें हमारे कुछ स्टूडेंटों ने अभी भेजा जस्ट रिसेंटली, तो ये कुछ टॉपर है जो रेलवे पाठशाला की टीम की ओर से सेलेक्ट हुए हैं, है ना। चलो आगे आइए नेक्स्ट बच्चों क्वेश्चन नंबर 14 देखिए क्या, एक्मे चूड़ी के लिए टूल का कितना कोण रखा जाना चाहिए। मतलब वो जो हमारी एक्मे चूड़ी होती है उसमें टूल का कितना कोण या इन्होंने बोला इंक्लूडेड एंगल कितना होना चाहिए। देखो बच्चों ध्यान सुनना, जो हमारी एक्मे चूड़ी होती है इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं? लीड स्क्रू में। अगर कोई एग्जाम में पूछे कि लीड स्क्रू में बताइए कौन सी चूड़ी लगाई जाती है, तो कह देना एक्मे। एक्मे ये जो एक्मे चूड़ी होती है इसमें टॉप और बॉटम दोनों इस तरह से कर्व होते हैं, कर्व। और याद रखना एक्मे चूड़ी में ये जो इंक्लूडेड एंगल बच्चों बनता है ना, ये इंक्लूडेड एंगल ये कितना होता है, तो कह देना ये होता है तुम्हारा 29 डिग्री का, है ना। तो एक्मे थ्रेड में इंक्लूडेड एंगल 29 डिग्री का होता है। वेरी इंपॉर्टेंट बात, आप इसको याद करके रखेंगे, ठीक है। चलो आगे आइए अगला सवाल बच्चों, अगला सवाल देखा बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर 15 में कि लेथ का लीड स्क्रू किस प्रकार की चूड़ी रखता है, है ना। बच्चों लीड स्क्रू में भी चूड़ी बनी होती है, हाँ। और अगर कोई पूछे कि कौन सी थ्रेड बनी होती है तो कह देना एक्मे। और याद रखना जो लीड स्क्रू होता है बच्चों उसमें हम आपसे पूछे कि बताइए उसमें किस तरीके की है, किस तरीके की थ्रेड बनी होती है, तो वो सिंगल स्टार्ट थ्रेड होती है, सिंगल स्टार्ट।
सिंगल स्टार्ट का मतलब ये होता है कि ये एक ऐसी थ्रेड होगी जिसमें लीड का मान पिच के बराबर होगा, है ना। लीड क्या होता है, एक चक्कर में चली गई दूरी। तो लीड का मान अगर पिच के बराबर होता है तो बच्चों ध्यान रखना उसी थ्रेड को हम सिंगल स्टार्ट थ्रेड कहते हैं। तो लेथ मशीन की lead screw single start thread की बनी होती है। सोलह नंबर देखिए, लीड स्क्रू की घूर्णन क्षमता लेथ के कैरेज में संचालित होती है। मतलब देखो सवाल क्या है, लीड स्क्रू की घूर्णन क्षमता। अब देखो लीड स्क्रू तो ऐसे घूमता है ना, जैसे कि मैंने कहा कि मेरे पास ये रहा लीड स्क्रू है, और लीड स्क्रू में बताइए क्या बने होते हैं, इस तरह से दांते, ठीक है। तो लीड स्क्रू की घूर्णन क्षमता को हम बताइए कहां पर जोड़ते हैं, तो कह देना लीड स्क्रू की घूर्णन क्षमता को हम लोग जोड़ते हैं कैरेज में, ऐसे ऐसे कैरेज में जोड़ते हैं, और कैरेज आगे पीछे चलता है। तो ये कौन सी मैकेनिज्म लगाई गई है सर? तो कहना इसमें देखो एक घूमने वाला पार्ट है दोस्त, दूसरा स्लाइडिंग करने वाला पार्ट है। मतलब एक घूमने वाला पार्ट है, दूसरा स्लाइडिंग करने वाला पार्ट है, और ऐसी मैकेनिज्म को हम बोलते हैं रैक एंड पिनियन मैकेनिज्म। क्या बोला जाता है? रैक एंड पिनियन मैकेनिज्म, है ना। तो रैक एंड पिनियन मैकेनिज्म बोलना, आप लोग में से कोई कहेगा हाफ नट लीवर, नहीं, हाफ नट लीवर तो इसको इंगेज करने का काम करता है, बाकी इसका सही आंसर होगा रैक एंड पिनियन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हमारा किसके साथ जाएगा, बी वाले उत्तर के साथ जाएगा। नेक्स्ट सत्रहवां, बच्चों सत्रहवां नंबर सवाल यह है कि वह मशीन जिस पर टर्निंग, बोरिंग, थ्रेडिंग आदि कार्य किए जाते हैं, आपको उस मशीन का नाम बताना है जिस पर आप टर्निंग, बोरिंग, थ्रेडिंग सारे काम कर सकते हो। देखो बोरिंग मशीन में टर्निंग नहीं कर सकते, ड्रिलिंग मशीन में टर्निंग नहीं कर सकते, थ्रेडिंग मशीन में टर्निंग नहीं कर सकते, लेकिन लेथ मशीन जिसको आप mother of all machine tools बोलते हैं, mother of all machine tool, बच्चों लेथ मशीन में आप टर्निंग भी कर सकते हो, आप ड्रिलिंग बोरिंग भी कर सकते हो टेल स्टॉक का इस्तेमाल करके, और याद रखिएगा इसी में आप लोग जो है थ्रेडिंग भी कर सकते हैं, चूड़ी भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अठारहवां नंबर, लेथ मशीन में इस्तेमाल किए जाने वाले थ्री जा सेंटर को हम किस नाम से जानते हैं? थ्री जा सेंटर। थ्री जा सेंटर का मतलब तीन जबड़ों वाला सेंटर। बच्चों याद रखना जब हम लोग कहते हैं कि हमारे पास एक ऐसा जबड़ा है, ऐसा जा है जिसमें तीन जबड़े हैं, ऐसे ऐसे, तो बच्चों ये तीनों जबड़े ना एक साथ खुलते हैं, एक साथ बंद होते हैं, है ना। ये तीनों जबड़ों में एक बार जो है आप हैंडल लगा के उसको घुमा दीजिए तो ये तीनों जबड़े जो है एक साथ खुलते हैं बच्चों, एक साथ हमारे क्या होते हैं, बंद होते हैं। इसीलिए हम इसको किस नाम से जाना जाता है सर? इसको बोलते हैं सेल्फ सेंटरिंग चक। क्या बोला जाएगा इसको सर? इसको बोला जाता है सेल्फ सेंटरिंग चक। क्यों बोला जाता है सेल्फ सेंटरिंग चक? क्योंकि ये ऑटोमेटिक अपना सेंटर ढूंढ लेता है। और बच्चों इसकी मदद से हम केवल सर्कुलर जॉब ही पकड़ सकते हैं। थ्री जा चक की मदद से हम लोग सिर्फ और सिर्फ कैसे जॉब पकड़ सकते हैं, सिर्फ circular. Option number C. Next आइए बोला जा रहा है कि पुली बैक गियर लेथ मशीन के किस भाग में लगे होते हैं, है ना। बच्चों याद रखना, जब हम पुली बैक गियर की बात करते हैं तो जितना भी हमारा फीड इन मैकेनिज्म है, जितना भी हमारा कैसा मैकेनिज्म है, फीड इन मैकेनिज्म है, यानी गति वाला मैकेनिज्म है, फीड इन मैकेनिज्म है। तो याद रखना जितना भी हमारा फीड इन मैकेनिज्म है बच्चों, वो सब लेथ मशीन के हेड स्टॉक में लगाया जाता है। कहां पर लगाया जाता है? लेथ मशीन के हेड स्टॉक में, है ना। तो आंसर बताइए किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। लेथ मशीन के हेड स्टॉक में सारी फीड इन मैकेनिज्म होती है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आइए बीसवां। बच्चों बीसवां नंबर सवाल को ध्यान से पढ़िए सब लोग, फिर आंसर दीजिए। लेथ का आकार निम्न में से किसके द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है? इन्होंने बोला है कि लेथ मशीन का जो साइज है आप मुझे बताओ इनमें से किसके द्वारा आप जारी करते हो। तो बच्चों लेथ का जो साइज है वो सीयर डेप्थ, कर्तन की गहराई जिसको आप डेप्थ ऑफ कट भी कहते हैं, उससे जारी नहीं होता। डेप्थ ऑफ कट से भी जारी, स्पीड से भी जारी नहीं होता, टेपर कटिंग से भी नहीं जारी होता। हाँ, लेकिन सेंटर की ऊंचाई से जरूर जारी होता है, है ना। ये उसमें एक पॉइंट आता है कि आप कैसा लेथ मशीन लाना चाहते हो मार्केट में, उसकी सेंटर की हाइट कितनी होनी चाहिए, है ना। तो सेंटर की हाइट के दो पैरामीटर होते हैं, एक सेंटर की हाइट एबव द बेड और एक सेंटर की height above the carriage. Okay, तो सेंटर की हाइट जो है ये तुम्हारे कह सकते हो लेथ स्पेसिफिकेशन का एक स्टैंडर्ड पैमाना है। नेक्स्ट आइए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 21 को आप गौर से देखिए तो क्वेश्चन नंबर 21 में मैं बता दूं, ये एक छोटा सा न्यूमेरिकल है और इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। 70 एम एल मिलीमीटर व्यास के जॉब है, एम एम 33 मीटर पर मिनट की दर से गति का परिकलन करना है आपको, है ना। बच्चों जब भी कभी आपके सामने ऐसा सवाल आए, सबसे पहले आप ये देखो कि स्पीड दी किसमें नहीं है। सर स्पीड दी रही है मीटर प्रति मिनट में, तो मीटर प्रति मिनट के लिए जो आपको फॉर्मूला इस्तेमाल करना होता है वो pi D N divide by one thousand, ये इस्तेमाल करना होता है। ध्यान रखना ये फॉर्मूला मीटर प्रति मिनट के लिए इस्तेमाल करना है। स्पीड कितनी दी रही है? 33। पाई की वैल्यू आप रखेंगे बाईस बटे सात। डायमीटर को आपको एम एम में ही रखना है। एम एम को मीटर बनाने के लिए आपने नीचे 1000 कर लिया पहले से ही। ओके, ये देखो जल्दी से आप इसको सॉल्व करके देखिए कितना आंसर आएगा। तो बच्चों आप मुझे बताओ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, सात से सात कैंसिल, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिया तैतीस कैंसिल, है ना। तो एन बराबर जो जाने वाला है वो तीन सौ बटे दो के साथ जाएगा, और तीन सौ बटे दो का अगर मैं आरपीएम निकालूं तो बताइए कितना आरपीएम हो जाएगा, 850 आरपीएम हो जाएगा। तीन सौ बटे दो का 850 आरपीएम हो जाएगा। 850 आरपीएम यानी ऑप्शन नंबर सी वाला उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आइए अगला बताइए बच्चों, अगला सवाल बाईसवां देखिए क्या बोला जा रहा है। बोला जा रहा है कि लेथ के स्पिंडल की स्पीड किस सीरीज में होती है। बहुत बढ़िया सवाल। देखो एक बात ध्यान रखना, लेथ का जो स्पिंडल होता है ना, आपसे कोई पूछे उसमें कैसी पुली यूज करते हैं, तो याद रखना लेथ के स्पिंडल में हम लोग कौन पुली इस्तेमाल करते हैं।
मोटर से गति को ट्रांसफर करने के लिए कोन पुली इस्तेमाल करते हैं। ओके, फिर तुमसे पूछा जाएगा कि कोन पुली के द्वारा कितने तरह की गति प्राप्त की जा सकती है, तो कह देना अगर ये फोर स्टेप्ड कोन पुली है, फोर स्टेप्ड कोन पुली है तो गति का जो प्रकार होगा वो आठ प्रकार की गति होगी, जस्ट डबल हरा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऊपर साइड बैक गियर मैकेनिज्म लगी होती है और बैक गियर मैकेनिज्म की वजह से हम चार प्रकार की गति तो पाते ही पाते हैं, चार एक्स्ट्रा भी पा लेते हैं, है ना। तो बच्चों इन्होंने बोला है कि जो गति आती है ना आठ प्रकार की गति, ये किस सीरीज में होती है? तो याद रखना लेथ मशीन की स्पिंडल की जो गति होती है बच्चों वो तुम्हारी गुणोत्तर श्रेणी में होती है। किस श्रेणी में होती है? गुणोत्तर। जीपी आपने समझा होगा, जीपी क्या होती है? जीपी का मतलब होता है कि जस्ट जो है रेशियो बराबर होना चाहिए, जैसे पांच बटे दस या दस बटे पांच, दो, फिर यहाँ बीस या चालीस या अस्सी, जब ये रेशियो बराबर हो जाता है तो बताइए ऐसी सीरीज को हम किस नाम से जानते हैं? सर ऐसी सीरीज को बोला जाता है गुणोत्तर श्रेणी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो बच्चों अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 23 बोला जा रहा है, वर्क पीस की वह अधिकतम लंबाई क्या कहलाती है जिससे लेथ मशीन पे काम लिया जा सके, है ना। तो बच्चों वर्क पीस की वह अधिकतम लंबाई जिससे काम लिया जा सके, जैसे कि मान लीजिए मेरे पास ये वर्क पीस है, इसकी वो अधिकतम लंबाई क्या होगी जिससे कि काम लिया जा सके? तो कहना इस अधिकतम लंबाई को बोलते हैं हम लोग डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर। अब बताओ यही तो है, तो केंद्रों के बीच की दूरी, ये इसका सही उत्तर जाएगा, डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर या केंद्रों के बीच की दूरी या लंबाई। सर ये वो अधिकतम लंबाई होती जिस पर आप जॉब के लिए काम ले सकते हो। मशीन बेड, देखो मशीन बेड तो और लंबा हो सकता है, लेकिन क्या उतना लंबाई वाला जॉब लगा सकते हो? नहीं ना, है। केंद्रों की ऊंचाई से मुझे क्या मतलब जब लंबाई की बात कर रहा है तो। चलो आगे आइए चौबीस नंबर बच्चों 24 बोला जा रहा है कि लेथ अक्ष और बेड के बीच की लंबवत दूरी किस नाम से जाना जाता है? बहुत बढ़िया सवाल सर। लेड अक्ष क्या है? अरे लेथ अक्ष क्या है बच्चों? लेथ अक्ष का मतलब होता है कि जहां पर आपने जॉब लगाया है बिटवीन द सेंटर, देखो बिटवीन द सेंटर, जैसे कि मान लीजिए ये तुम्हारा हेड स्टॉक में लगा है लाइव सेंटर और ये तुम्हारा टेल स्टॉक में लगा है डेड सेंटर, तो इनमें जो एक्सेस खींची जाती है इसी को बोलते हैं लेथ एक्सेस, है ना। और लेथ एक्सेस और बेड के बीच की दूरी, ये बेड रहा होगा, ये ऊंचाई किस नाम से जानी जाएगी? तो लेथ एक्सिस और बेड की ऊंचाई, बेड से उसकी ऊंचाई किस नाम से जानी जाएगी? सर इसको बोल सकते हैं केंद्रों की ऊंचाई। किस नाम से जाना जा सकता है? हाइट ऑफ सेंटर के नाम से जाना जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के साथ हाइट ऑफ सेंटर के नाम से जाना जाएगा। केंद्रों के बीच की लंबाई गलत, अधिकतम व्यास यह है, ये सब गलत है, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट पच्चीस बच्चों, पच्चीस नंबर सवाल देखिए क्या है बच्चों। पच्चीस नंबर सवाल बोला जा रहा है कि लेथ के फील्ड मैकेनिज्म में, लेथ के फील्ड मैकेनिज्म में टम्बलर गियर क्यों इस्तेमाल किया जाता है? सर टम्बलर गियर की बात हो रही है ना, टम्बलर गियर, तो याद रखना ये ये मैंने आपको पहले भी बताया टम्बलर गियर का मेन काम क्या होता है। सर टम्बलर गियर का मेन काम होता है कि आपका जो लीड स्क्रू है उसकी दिशा बदलना, है ना। तो चक के वेग को बदलना गलत, चक की दिशा बदलना गलत, लीड स्क्रू की दिशा बदलना ये सही है, ठीक है। तो लीड स्क्रू की डायरेक्शन बदलना ये तुम्हारा किसका काम है, टम्बलर गियर का काम है। अच्छा, जो हमारा वेलोसिटी ऑफ चक, चक की स्पीड बदलने का काम पता है किसका? सर चक की स्पीड बदलने का काम होता है तुम्हारा बैक गियर मैकेनिज्म का, है ना। तो जो चक की स्पीड होती है उसको कौन कम करता है, तो कह देना वो कम करता है back gear mechanism, back gear mechanism, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो आगे नेक्स्ट, अगला अगला सवाल बोला जा रहा है छब्बीस, निम्न में से कौन सा सेंट्रल लेथ का पार्ट नहीं है? बहुत प्यारा सवाल, इनमें से बताइए कौन सेंट्रल लेथ का पार्ट नहीं है। तो देखो भाई लीड स्क्रू तो पार्ट होता है, फीड रॉड भी होता है, है ना, सैडल भी होती है, लेकिन आर्बर जो है वो लीड स्क्रू में थोड़ी, लेथ मशीन में थोड़ी ना होता है। सर आर्बर लगाया जाता है मिलिंग मशीन में। मिलिंग मशीन में ध्यान रखना, जॉब को पकड़ने के लिए जिस डिवाइस को हम लगाते हैं बच्चों, उसी डिवाइस का बताइए नाम क्या होता है, आर्बर, है ना। तो आर्बर जो है वो लेथ मशीन का पार्ट नहीं है सर, वो मिलिंग मशीन का पार्ट है। नेक्स्ट अगला अगला सवाल देखिए क्या है, टेल स्टॉक में कौन सा लक्षण नहीं है? हम्म टेल स्टॉक का कौन सा लक्षण नहीं? पहला देखिए, यह वर्क पीस को पकड़ता है। अरे ये ये गलत है सर, ये वर्क पीस को पकड़ता है, गलत हो गया। हाँ मुझे बताओ क्या टेल स्टॉक वर्क पीस को पकड़ता है? नहीं सर, है वर्क पीस को पकड़ने का काम चक का है, है वर्क पीस को पकड़ने का काम फेस प्लेट का है, वर्क पीस को पकड़ने का काम एंगल प्लेट का है। अब मेरी बात समझो, तो चक हो गया, फेस प्लेट हो गया, एंगल प्लेट हो गया, ये सब वर्क पीस को पकड़ते हैं यार, टेल स्टॉक कब से पकड़ने लगा, तो यही गलत हो गया यार। ड्रिल और रीमर बांधे जाते हैं, हाँ ये एकदम सही है। स्पिंडल को डेड सेंटर कहते हैं, ये भी एकदम सही है। फिर आगे लिखा है ऑफसेट विधि द्वारा इसका प्रयोग करके टेपर टर्निंग की जाती है, ये भी सही है बच्चों। टेल स्टॉक ऑफसेट एक मेथड होता है और टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड द्वारा हम लोग टेपर टर्निंग करते हैं। टेपर टर्निंग करने के तीन मेथड होते हैं। तो कह सकते हैं कि ये वाला जो पॉइंट लिखा हुआ था सर ये गलत है, ये पॉइंट गलत है। नेक्स्ट आइए अगला अट्ठाईस, लेथ मशीन में कोन पुली का क्या काम है? उन्होंने बोला है लेथ मशीन में जो आप कोन पुली लगाते हो, कोन पुली कैसे लगाई जाती है पता है ना? देखो कोन पुली ऐसे होती है, ला ला ला, ये देखो कोन पुली ऐसे होती है, ऐसे ये होती है टोन पुली, ठीक है। तो टोन पुली का पता काम क्या है बच्चों? टोन पुली की मदद से हम मोटर की स्पीड को चार अलग अलग आरपीएम पा सकते हैं, है ना। मोटर की स्पीड से चार अलग अलग आरपीएम पा सकते हैं, ये टोन पुली का काम है। और ये जरूरत क्यों पड़ती है? देखो, जब आप लीड स्क्रू की मदद से चूड़ी काटते हैं तो चूड़ी काटते समय हमेशा आपको लो स्पीड रखनी होती है। तो लो स्पीड कैसे रखोगे सर? टोन पुली की मदद से रखेंगे। तो जॉब को होल्ड करना, जॉब को टर्न करना, ये सब गलत है। जॉब की गति को परिवर्तित करना ये एकदम सही है। जॉब की गति को परिवर्तित कर सकता है टोन पुली, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला उत्तर जाएगा। नेक्स्ट आइए उनतीस नंबर सवाल, बड़ा प्यारा सवाल है। फोर टीपीआई, और कहा जा रहा है कि फोर टीपीआई के साथ साथ सत्रह टीपीआई के कटआउट के लिए उपयुक्त परिवर्तित गियर बताओ। ये थोड़ा अटपटा सवाल है, लेकिन मैं आपको बताता हूं इसको सॉल्व कैसे करना है। पहले तो आप मुझे ये बताओ, लेथ मशीन में कितने गियर इस्तेमाल करते हैं? तो कहना, जब आपसे कोई पूछे कि जब आप लेथ मशीन लेने जाते हो तो आप लेथ मशीन लेके जाइए तो वहां पर आपको ढेर सारे गियर मिलते हैं साथ में। बच्चों, उनके दांतों की संख्या बीस हो सकती है, उनके दांतों की संख्या पच्चीस हो सकती है, उनके दांतों की संख्या तीस हो सकती है। ऐसा करते करते जो है आप लोगों को एक सौ दस वाले दांतों वाला भी मिलेगा, एक सौ पंद्रह वाला भी मिलेगा, एक सौ बीस दांतों का भी गियर मिलेगा, एक सौ पच्चीस दांतों का भी गियर मिलेगा और एक सौ सत्ताईस दांतों का भी गियर मिलेगा। मतलब इतने सारे गियर आपको लेथ मशीन के साथ मिलते हैं। ऐसा इसलिए होता है ताकि आप लेथ मशीन से अलग अलग तरह की चूड़ी को काट सको। ओके भैया, अब सुनो ध्यान से जो मैं बता रहा हूं कायदे के साथ। इन्होंने बोला फोर टीपीआई, ये जो वर्ड लिखा है टीपीआई, पहले इस टीपीआई का पूरा मतलब समझो। सर टीपीआई का पूरा मतलब होता है थ्रेड पर इंच, है ना। टीपीआई का पूरा नाम क्या होता है? तो बच्चों इसका पूरा नाम होता है थ्रेड पर इंच, ये नाम होता है। अब मैं आपको पहले मतलब बताता हूं कि मतलब क्या है एक्चुअली में। जैसे कि मैंने कहा कि मेरे पास एक ऐसी चूड़ी है जो छह टीपीआई की है। किसकी है भैया? छह टीपीआई की। छह टीपीआई का क्या मतलब हुआ सर? छह टीपीआई का मतलब ये होता है कि छह टीपीआई यानी छह थ्रेड पर इंच, एक इंच में छह थ्रेड होगी। मेरे भाई एक इंच में बताइए कितनी थ्रेड होगी, तो कह देना एक इंच में छह थ्रेड होगी, छह थ्रेड होगी। अब मेरी बात समझो, तो बताइए एक थ्रेड कितने इंच में होगी? तो कहना अगर एक थ्रेड पूछी जाती है कि एक थ्रेड कितने इंच में होगी, तो एक थ्रेड के लिए एक बटे छह इंच होगा, है ना। और ध्यान ये रखना है आप लोगों को दोस्त मेरे कि एक थ्रेड, एक चूड़ी, सिर्फ एक चूड़ी जो स्थान घेरती है, जो लंबाई घेरती है, उसे पिच कहते हैं। तो बस यहां से समझ में आया कि भैया पिच का मान जो है कितना होने वाला है, तो कह देना पिच का मान जो है एक बटे छह हो जाएगा, है ना। तो आप फाइनली ये कह सकते हो कि एक थ्रेड का मतलब हो गया कि पिच की वैल्यू एक बटे छह इंच हो गई।
मेरे भाई बात सबको क्लियर है ना? तो पिच का मान कितना हो गया, एक बटे छह इंच। तो आप डायरेक्ट ये याद करो कि कहीं पर अगर छह टीपीआई लिखा हुआ है तो वहां पर जो पिच का मान आएगा वो एक बटे छह इंच आएगा बस। कहीं पर छह टीपीआई लिखा है तो वहां पर जो पिच का मान आएगा वो कितना आएगा, एक बटे छह इंच आएगा। और दूसरी बात सुनो, और दूसरी बात सुनो बच्चों, कई बार ये इंच की वैल्यू को आपको एमएम में भी निकालना होता है, एक बटे छह। आप याद रखना एक इंच में दो दशमलव पांच चार सेंटीमीटर होता है या फिर पच्चीस दशमलव चार एम एम होता है। पच्चीस दशमलव चार क्या होता है, एमएम। तो अगर ये एमएम में पूछा जाएगा तो आपको पच्चीस दशमलव चार के साथ मल्टीप्लाई करके एमएम बनाना होगा। अब दूसरी बात सर, अगर मैं यहां दशमलव हटा दूं तो बताइए कितना लिख सकते हैं? चलो सेंटीमीटर बनाते हैं, एमएम में नहीं बनाते, सेंटीमीटर बनाते हैं। अगर सेंटीमीटर में बनाना होगा तो दो दशमलव पांच चार सेंटीमीटर करना होगा मेरे भाई। और अगर ये दशमलव हटा देंगे तो बताइए नीचे जो है दो जीरो आपको बढ़ाना होगा, है ना। अब आप बताओ ऊपर कितना आया सर? ऊपर आया हमारे पास दो सौ चौवन और नीचे कितना आया सर? नीचे आया सौ। तो आप इसको दो से कैंसिल कर दो मेरे भाई। अगर मैं इसको दो से कैंसिल करने जाऊंगा तो पिच की वैल्यू आ जाएगी एक बटे छह, ऊपर एक सौ सत्ताईस और नीचे हमारा कितना हो जाएगा पचास। दो से कैंसिल किया ना। यही रीजन है कि आप लोगों को लेथ मशीन में एक सौ सत्ताईस वाला गियर भी मिलता है, क्योंकि जब थ्रेड पर इंच दिया रहता है तो आपको एक सौ सत्ताईस वाले गियर की भी आवश्यकता पड़ सकती है। आप मेरी बात समझो। अरे लेकिन अभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, मैं पहले बता दूं अभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ। अब क्वेश्चन के सोल्यूशन की बात करते हैं। बोला यहां सोल्यूशन हो जाएगा इतने में। बोला जा रहा है फोर टीपीआई लीड स्क्रू। देखो लीड स्क्रू के लिए सबसे पहले तो वर्ड लिख लो कि सर लीड स्क्रू के लिए आपने कहा कि फोर टीपीआई है तो लीड स्क्रू की जो पिच हो जाएगी वो एक बटे चार इंच हो जाएगी मेरे भाई। लीड स्क्रू की पिच को पीएल से शो करते हैं, किससे शो करते हैं? पीएल से। फिर आगे क्या लिखा हुआ है सर, सत्रह टीपीआई का कटाव करना है, वर्क पीस कटाव करना है मतलब वर्क पीस। तो आप मुझे बताइए वर्क पीस की जो पिच हो जाएगी पीडब्ल्यू वो कितनी हो जाएगी सर? एक बटे सत्रह, सर एक बटे सत्रह इंच, एक बटे सत्रह इंच आपने ऐसे कर लिया तो एक बटे चार इंच ये लीड स्क्रू की पिच आ रही और वर्क पीस की पिच आ रही एक बटे सत्रह इंच, यहां तक हो गया। अब इन्होंने क्या बोला कि परिवर्तित गियर का वैल्यू बताइए, परिवर्तित गियर क्या है। तो बच्चों गियर के लिए फॉर्मूला याद कर लीजिए सब लोग कि जब हमें एनएल डिवाइड बाई एनएल ना लिख के पहले एनडब्ल्यू लिखिए ऊपर। एनडब्ल्यू का मतलब होता है वर्क पीस के आरपीएम और नीचे एनएल लिखिए है, और नहीं आरपीएम लिखना है तो आप दांतों की संख्या पूछी जा रही तो दांतों की संख्या से ही शुरुआत कर दीजिए, T W divide by T L.
सर क्या मतलब है टी डब्ल्यू का? टी डब्ल्यू का मतलब होता है कि वर्कपीस जिस गियर से जुड़ा है उसके दांतों की संख्या। टीएल का क्या मतलब है? लीड स्क्रू जिस गियर से जुड़ा है उसके दांतों की संख्या। तो याद रखना ये फॉर्मूला जो है पिच के पदों में ऊपर पीडब्ल्यू और डिवाइड बाई नीचे पीएल आता है, सीधा है, यानी टी डब्ल्यू बटे टी एल बराबर पीडब्ल्यू बटे पीएल। डब्ल्यू क्या है? वर्कपीस है, वर्कपीस की पिच आपने कही एक बटे सत्रह है सर, और लीड स्क्रू की पिच एक बटे चार है, तो दांतों की संख्या का रेशियो देखा जाएगा तो चार बटे सत्रह, याद है चार बटे सत्रह। लेकिन मैं आपको बता दूं चार बटे सत्रह आपने निकाल तो लिया सर, लेकिन हमारे पास ना ही चार दांतों वाला कोई गियर होगा और ना ही सत्रह दांतों वाला कोई गियर है। आप देखो ना क्या है क्या नहीं ना, तो हमें इसको ऐसे मल्टीप्लाई करना होता है कि हमारे दांतों की संख्या यहां से मैच करा ले। अब जैसे कि आप दो से मल्टीप्लाई कराओगे, चार दूनी आठ, क्या आठ का कोई गियर है? नहीं सर, नहीं है। सर तीन से मल्टीप्लाई करते, चार तीन बारह, बारह का कोई गियर है, चार चौको सोलह। सर अगर छह से मल्टीप्लाई कर दे, चार छन चौबीस, क्या चौबीस का कोई गियर है? अरे नहीं है भाई, तो किससे मल्टीप्लाई करोगे? पांच से। अरे तो जैसे ऊपर नीचे आप पांच से मल्टीप्लाई करोगे तो सत्रह पना पचासी, ओ सॉरी पांच चौको पहले बीस कीजिए और सत्रह पना पचासी कीजिए, यानी ये अनुपात पाने के लिए, है ना, टी डब्ल्यू बटे टी एल पाने के लिए, गियर अनुपात पाने के लिए बीस और पचासी वाले दांते चाहिए रहेंगे। हमारे पास बीस दांतों वाला भी गियर होता है, मैंने बताया, और पचासी दांतों वाला भी है। इसीलिए, इसलिए इसमें जो सही आंसर जाएगा वो बीस और पचासी के साथ जाएगा, आपको ये इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब मेरी बात समझ पा रहे हो ना? हम्म, चलो आगे आइए, बहुत प्यारा सवाल था। नेक्स्ट, नर्लिन क्यों की जाती है? आपने लेथ मशीन में नर्लिन देखा है? नर्लिन देखो, नर्लिन दो तरह की होती है। जब सीधी सीधी नर्लिन होती है, एक बार खांचा काटा जाता है सर, आप उसको बोलते हैं स्ट्रेट नर्लिन। और याद रखना जब दो बार खांचा काटा जाता है मेरे दोस्त ऐसे, तो बताइए उसको किस नाम से जाना जाता है? सर उसको बोलते हैं हम लोग डायमंड नर्लिन, है ना। कभी आप जिम में जाइए तो जिम में जितने भी हमारे इंस्ट्रूमेंट वो रखे होते हैं ना बॉडी बिल्डिंग करने वाले, उनमें सब में नर्लिन होती है। नर्लिन इसलिए की जाती है ताकि पकड़ मजबूत की जा सके, है ना। तो सतह को चिकना बनाना गलत, सुंदर बनाना गलत, खुरदरा बनाना ये सही हो सकता है, क्योंकि जितना ज्यादा वो खुरदरा होगा पकड़ हमारी उतनी ज्यादा मजबूत होगी। तो नर्लिन का मेन काम क्या होता है सर? नर्लिन का मेन काम होता है सतह को खुरदरा बनाना, या आप ये कहिए कि पकड़ मजबूत करने में। दो तरह की नर्लिन होती है, एक स्ट्रेट, दूसरी डायमंड। बच्चों याद रखना ये जो नर्लिन प्रोसेस मैंने बताया ना, है ना, ये मेटल कटिंग प्रोसेस नहीं है, ये एक तरह का फॉर्मिंग प्रोसेस होता है। सर इसमें कोई भी मटेरियल बाहर नहीं निकलता, इसमें कोई भी मटेरियल बाहर निकलता ही नहीं है, है ना। ये एक तरह का फॉर्मिंग प्रोसेस होता है। नेक्स्ट है अगला इकतीस नंबर। बच्चों थर्टी फर्स्ट नंबर सवाल में स्पीड स्पीड देकर कटिंग स्पीड पूछी जा रही है, लग जाएगा यार, लग जाएगा। सर कटिंग स्पीड के जरा ऑप्शन देखिए, मीटर पर मिनट में है, तो कोई बात नहीं, हम लोग मीटर पर मिनट में निकाल देते हैं। ओके, तो आप मुझे बताओ सी बराबर फॉर्मूला क्या होता है, pi D N divide by one thousand, ये तुम्हारा मीटर पर मिनट में हो जाएगा। चलो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, डायमीटर तुम्हारा कितना तीस एम एम, आरपीएम कितना तीन सौ पचास आरपीएम, और रही बात एन की, मतलब एक हजार की, तो एक हजार हमने नीचे कर दिया, बस अब तो कुछ बचा ही नहीं भाई। देखो सबसे पहले सात से इसको कैंसिल करो पचास बार। अब ध्यान से देखिएगा जो मैं बता रहा हूं कायदे में, एकदम कायदे के साथ। बच्चों आप लोग नीचे के तीन जीरो उड़ा दीजिए सबसे पहले तो, एक दो, दो जीरो ऑर्डर है, लेकिन देखो बाईस गुणे पांच, बाईस पंचे एक सौ दस, वहां से भी एक जीरो, अरे तो बाईस पंचे एक सौ दस, एक सौ दस का भी एक जीरो उड़ा देंगे तो ग्यारह गुणे तीन यानी कटिंग स्पीड का जो माना जाने वाला है वो तैंतीस मीटर पर मिनट जाएगा। इस सवाल का सही आंसर सर इस बार आपकी जो कटिंग स्पीड मिलेगी वो तैंतीस मीटर पर मिनट के साथ मिलेगी। समझ में आया ना? बहुत प्यारा सवाल था, एकदम धुआंधार क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस। इन्होंने बोला है कि चित्र में एक प्रकार की डिवाइस दिखाई गई है और आपको बताना है कि ये कौन सी डिवाइस है, है ना, ऐसे चित्र दिखाई गया है। तो ये तो मैंने अभी बताया भी था कि इस तरह की जो डिवाइस कहलाती है बच्चों, ये क्या कहलाती है सर, ये फेस प्लेट कहलाती है, ऑप्शन नंबर सी के साथ, यानी ये हमारा फेस प्लेट होगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है चित्र में किस प्रकार की नर्लिन दिखाई दी है सर, इन्होंने बोला है चित्र में बताओ नर्लिन किस तरह की दिखाई दी है। अब आप इस नर्लिन को गौर से देखिए, इसमें दो तरफा नर्लिन है, ये भी है ये भी है, है ना, दिखाई दे रहा है ना, तो दो ही नर्लिन होती है, एक स्ट्रेट दूसरी डायमंड। तो आप कहना चित्र में सर देखो डायमंड नर्लिन है। नर्लिन का मेन उद्देश्य क्या होता है, पकड़ को मजबूत करना। नेक्स्ट आइए अगला बच्चों, अगला सवाल है लेथ सेपर प्लेनर में कौन से कटिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं। याद रखिएगा जितने भी हमारे लेथ मशीन है, सेपर मशीन है, प्लेनर मशीन है, स्लॉटर है, इन सारे मशीनों में हम लोग एक ही तरह का टूल यूज करते हैं। सर वो टूल बताइए कौन सा होता है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है जिसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है। नेक्स्ट, मिलिंग ब्रोचिंग में बताइए कैसा टूल यूज करते हैं। अरे सर मिलिंग, मिलिंग में तो मिलिंग कटर यूज करते हैं। अब देखो मिलिंग कटर ऐसा होता है, हो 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 ला ला ला, ऐसे ही होता है ना मिलिंग कटर। तो मिलिंग कटर में एक नहीं कई सारे टूल लगाए जाते हैं बच्चों। तो milling cutter, broaching, hacksaw blade, ये सब हमारे बताइए कैसे टूल्स होते हैं सर? ये सब हमारे मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स होते हैं। इसमें एक से अधिक कटिंग टूल्स लगाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो बच्चों अगला सवाल देखिए क्या बोला जा रहा है कि मशीनिंग के दौरान सेगमेंटल चिप का निर्माण होता है, है ना। पहले आप मुझे बताओ ये सेगमेंटल चिप क्या होती है। तो कहना सेगमेंटल चिप का मतलब होता है कि जब हमारे पास चिप ऐसे टूटी टूटी बनती है, जब हमारे पास चिप ऐसे टूटी टूटी बनती है बच्चों, तो उस चिप को हम बोलते हैं सेगमेंटल चिप। क्या बोलते हैं? सेगमेंटल चिप बोलते हैं। सेगमेंटल चिप का निर्माण तब किया जाता है बच्चों जब हमारे पास बताइए मटेरियल कैसा होता है, ब्रिटल, है ना। अगर मटेरियल हमारा ब्रिटल है तो ध्यान रखना हमारी कौन सी चिप बनेगी सर? सेगमेंटल चिप बनेगी। तो ब्रिटल, अब इन्होंने ब्रिटल तो कहीं नहीं लिखा, लेकिन ये सबको पता है कि कास्ट आयरन जो होता है, है ना, ढलवा लोहा जो होता है बच्चों, वो बताइए कैसा मटेरियल होता है। तो कास्ट आयरन जो है हमारा एक ब्रिटल मटेरियल है, इसीलिए आप बोल सकते हो कि सेगमेंटल चिप हमारी कास्ट आयरन में बनेगी, है ना। चलो आगे आइए नेक्स्ट। बच्चों अगला सवाल बोला जा रहा है कि एकल बिंदु कोण का लिप एंगल कितना होता है। लिप एंगल बोला जा रहा है, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि मेरे पास ये कोई सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है, है ना। तो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में बच्चों ये हमारी होती है रेफरेंस लाइन। ये कौन सी लाइन होती है सर? ये होती है रेफरेंस लाइन, है ना। ये क्या होता है सर? ये हमारे पास होता है हॉरिजॉन्टल। रेफरेंस लाइन के साथ ये एंगल बनाता है रेक एंगल, और बीच वाला ये जो एंगल होता है साइन, ध्यान रखना इस साइन को बताइए हम किस नाम से जानते हैं सर? इस साइन को बोला जाता है लिप एंगल। सर ये साइन हमारा लिप एंगल है, ध्यान रखिएगा। आपको पता है इस लिप एंगल का मान कितना होता है सर? इस लिप एंगल का मान होता है जनरली 60 से 80 डिग्री, है ना। सर 60 से 80 डिग्री जो है ये लिप एंगल का मान होगा। तो इस सवाल का बताइए उत्तर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी वाले उत्तर के साथ जाने वाला है 60 टू 80 डिग्री, है ना। चलो आ जाइए नेक्स्ट अगला सवाल। बच्चों बोला जा रहा है कि टूल से जॉब को रगड़ने से रोकने के लिए क्या प्रदान किया जाता है। बहुत बढ़िया सवाल, पिछले वाले डायग्राम से ही समझते हैं। देखो बच्चों पिछले वाले डायग्राम में आप गौर से देखिए, जैसे भी मान लीजिए मेरे पास ये रहा आपका जॉब, ये क्या रहा सर? ये रहा जॉब, ऐसे। तो हम लोग ये चाहते हैं कि जब टूल हमारा ऐसे आगे बढ़े तो वो जॉब की फिनिश सरफेस के साथ रगड़ ना खा पाए। तो रगड़ने से बचाने के लिए हम इसकी जो फ्लैंक होती है उसको थोड़ा एंगल दे देते हैं, है ना। देखो टूल की ये वाली सरफेस बताइए किस नाम से जानी जाती है, फेस, और टूल की ये वाली सरफेस बताइए किस नाम से जानी जाती है, फ्लैंक।
आप मेरी बात समझो, तो एक एंगल प्रोवाइड कर देते हैं दोस्त, और इसी एंगल को हम लोग बोलते हैं गामा। और गामा को बताइए किस नाम से जाना जाता है? Clearance angle. गामा हमारा कौन सा एंगल है? तो कहना गामा को बोला जाएगा मेरे दोस्त कि ये हमारा क्लियरेंस एंगल है, क्लियरेंस। इसीलिए बताइए इस सवाल का जो सही आंसर जाएगा वो अड़तीस ऑप्शन नंबर बी के साथ जाने वाला है, क्लियरेंस एंगल के साथ जाएगा। ठीक है, चलो अरे उनतालीस बोला जा रहा है कि मिनटों में उपकरण टी और tool life cutting speed V कड़ा के बीच क्या संबंध है। बच्चों आपको मैं बता दूं, जब भी कभी हमारा टूल चलता है ना तो उसकी लाइफ जो है ना वो कम होती रहती है। ये यूं कहिए कि किसी टूल की निश्चित लाइफ होती है, तो टूल की लाइफ और कटिंग स्पीड के बीच संबंध होता है वी टी की पावर एन बराबर कांस्टेंट। याद रखना वी टी की पावर एन बराबर कांस्टेंट, ये टूल की लाइफ और कटिंग स्पीड के बीच संबंध होता है वी टी की पावर एन इक्वल टू बच्चों कांस्टेंट। याद रखना यहां पर ये जो वी है सर ये क्या है, तो कहना इस वी का नाम होता है बच्चों कटिंग स्पीड, ये वी हमारी कटिंग स्पीड है। बताइए इसका मात्रक क्या होता है, तो कह देना कटिंग स्पीड का मात्रक हम लोग मीटर प्रति मिनट में लेते हैं, जबकि ये जो टी है वो टूल लाइफ है, टूल का जीवन काल। और याद रखना टूल लाइफ बताइए किसमें होती है, तो कह देना ये ली जाती है दोस्त मेरे मिनट में, सर ये ली जाती है मिनट में। तो आंसर इसका किसके साथ जाना चाहिए, वी टी की पावर एन बराबर constant, option number C B sorry. Next आइए चालीस, बच्चों चालीस नंबर सवाल को ध्यान से देखिए। चालीस नंबर सवाल क्या कह रहा है, टूल लाइफ और उनके अधिकतम से न्यूनतम प्रभाव के बीच सही अनुक्रम बताइए। अधिकतम से न्यूनतम प्रभाव, देखो मैं एक चीज आपको समझाऊंगा, उसको ध्यान से सुनना कायदे के साथ। देखो जब भी कभी हम लोग कटिंग स्पीड बढ़ाते हैं, कटिंग स्पीड बढ़ाते हैं तो टूल लाइफ हमारी बहुत ज्यादा कम होती है, है ना। कटिंग स्पीड को बढ़ाने से टूल लाइफ बहुत ज्यादा कम होती है, मतलब सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है। फीड को बढ़ाते हैं तो टूल लाइफ थोड़ी कम कम होती है, है ना। डेप्थ ऑफ कट को बढ़ाते हैं तो डेप्थ ऑफ कट को बढ़ाते हैं तो टूल लाइफ थोड़ी और कम होती है, थोड़ी और कम होती है। और बच्चों ध्यान रखना ये जो तीन पॉइंट है ना, ये तीन पॉइंट बहुत ज्यादा बार एग्जाम में पूछे रहे हैं। मतलब कहने का ये है कि कटिंग स्पीड बढ़ाइए तो टूल लाइफ ज्यादा कम होगी, फीड बढ़ाइए टूल लाइफ थोड़ा कम कम होगी, डेप्थ ऑफ कट बताइए टूल लाइफ और कम हो जाएगी, है ना। अब इसके बाद दूसरी चीज सुनिए, एक दो चीजें और याद कर लो। जब भी कभी हम किसी टूल की नोज रेडियस बढ़ाते हैं, क्या बढ़ाते हैं बच्चों, नोज रेडियस बढ़ाते हैं, तो नोज रेडियस बढ़ाने से ध्यान रखना टूल लाइफ हमारी बढ़ जाती है। और इसके अलावा ध्यान रखना कटिंग फ्लूइड, जब भी कभी हम टूल का क्या बढ़ाते हैं सर, कटिंग फ्लूइड बढ़ाते हैं, तो कटिंग फ्लूइड बढ़ाने से भी बच्चों ध्यान रखना टूल लाइफ हमारी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। कटिंग फ्लूइड बढ़ाने से भी टूल लाइफ क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो कौन कौन से इफेक्ट टूल लाइफ को बढ़ाते हैं, कौन कौन से इफेक्ट घटाते हैं, याद रखिए, है ना। तो इन्होंने क्या बोला था सर, इन्होंने बोला था अधिकतम से न्यूनतम प्रभाव बताइए, अधिकतम से न्यूनतम। तो सबसे ज्यादा हमारा कटिंग स्पीड, फिर फीड, फिर डेप्थ ऑफ कट। ये देखो अधिकतम से न्यूनतम प्रभाव के लिए हमारा ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, सी वाला उत्तर जाएगा। नेक्स्ट आइए अगला बच्चों इकतालीस नंबर देखिए, कहा जा रहा है इन एएसए सिस्टम। एएसए का मतलब होता है American association, American standard association, है ना। ध्यान रखना टूल के लिए एक ये सिस्टम है जिसको आप बोलते हैं एएसए सिस्टम। इसका पूरा नाम क्या है, अमेरिकन स्टैंडर्ड एसोसिएशन सिस्टम, है ना। बच्चों याद रखना इसमें ना टूल का एक पूरा नॉमेनक्लेचर होता है। नॉमेनक्लेचर देखिए लिखा है आठ छह पांच, फिर आगे क्या लिखा हुआ बच्चों, फिर लिखा है पांच, फिर आगे लिखा है दस, ये लिखा है पंद्रह, ये लिखा है दो, ठीक है। तो ये टूल का नॉमेनक्लेचर है। अब नॉमेनक्लेचर में कौन कौन से एंगल होते हैं मैं बताता हूं बच्चों। ध्यान रखना ये जो पहले नंबर का एंगल है, है ना, दूसरे नंबर का एंगल है, तीसरे नंबर का एंगल है, इसी तरह से चौथे नंबर का एंगल है, पांचवें नंबर का एंगल है, छठवें नंबर का एंगल है, और सातवें नंबर में एंगल नहीं होता, नोज रेडियस होती है। ओके, तो कई बार तुमसे क्वेश्चन आएगा कि टूल सिग्नेचर में कितने एलिमेंट होते हैं, कह देना सात एलिमेंट होते हैं। सात एलिमेंट में बताइए लास्ट वाला एलिमेंट क्या होता है, तो सर लास्ट वाला एलिमेंट होता है नोज रेडियस। ध्यान रखना इसको बोलते हैं हम लोग नोज रेडियस। फिर अब मैं शुरुआत से याद करा देता हूं सब क्या है बच्चों। सबसे पहला वाला एंगल होता है back rake angle alpha B, दूसरा वाला एंगल होता है side rake angle alpha S, माना alpha B alpha S, back rake angle side rake angle. फिर आता है तुम्हारा gamma E, end relief angle, side relief angle, है ना, तो end relief angle side relief angle R R C. फिर आएगा तुम्हारा end cutting edge angle, end cutting edge angle, और ये आएगा बच्चों साइड कटिंग एज एंगल, है ना। तो ये तुम्हारा कह सकते हो नाम, नाम देखो सारे याद कर लो, और नाम याद होने भी चाहिए। पहला नाम क्या है, बैक रेक एंगल, दूसरा क्या है, side rake angle, end relief angle, side relief angle, cutting edge angle, side cutting edge angle, है ना। चलो तो इन्होंने किसका नाम बोला है सर, साइड रेक एंगल का नाम बोला है। तो साइड रेक एंगल तो ये है ना अल्फा एस, तो ये कितना हो जाएगा छह। दूसरा नाम वाला हो जाएगा छह डिग्री, इस सवाल का सही आंसर छह डिग्री के साथ जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आइए, एक मशीनिंग प्रक्रिया में चिप द्वारा दूर ले जाने वाली ऊष्मा आमतौर पर कितनी प्रतिशत होती है? बच्चों जब हम लोग मशीनिंग प्रोसेस करते हैं तो उसमें हीट उत्पन्न होती है। क्या उत्पन्न होती है? हीट। उस हीट का कुछ हिस्सा चिप ले जाती है, कुछ हिस्सा टूल ले जाता है, कुछ हिस्सा वर्क पीस ले जाता है। तो याद रखना जब भी कभी हीट का पूछा जाए कि बताइए चिप कितना हिस्सा ले जाता है, फिर आपसे पूछा जाए कि बताइए टूल कितना हिस्सा ले जाता है, फिर आपसे पूछा जाए कि बताइए वर्क पीस कितना हिस्सा ले जाता है, तो कहना सर चिप जो ले जाता है वो लगभग अस्सी प्रतिशत हिस्सा ले जाता है, सबसे ज्यादा हिस्सा चिप ले जाता है।
टूल जो ले जाता है बच्चों वो 10% के आसपास ले जाता है और वर्कपीस भी 10% के आसपास ले जाता है। लेकिन अगर इन दोनों में भी पूछा जाए किसकी मात्रा ज्यादा होती है, थोड़ा बहुत टूल की मात्रा ज्यादा होती है, लेकिन लगभग यही रेशियो होता है, है ना। तो इन्होंने बोला है चिप द्वारा दूर ले जाने वाली ऊष्मा का नाम मान बताइए। तो चिप 80% और 80 के आसपास का जो उत्तर है वो देखिए कितना है, ऑप्शन नंबर डी 75%, है ना। तो चिप इतनी हीट ले जाता है जो भी उत्पन्न होती है। नेक्स्ट आइए 43, मशीनिंग करते समय एक बिल्टअप एज फॉर्म्ड विल मशीनिंग, है ना। मतलब कहा जा रहा है कि, अ, बिल्टअप एज कब बनता है बच्चों, याद रखना जब हम लोग मशीनिंग प्रोसेस करते हैं ना, जैसे कि मान लीजिए मैंने कहा कि मैंने, मेरा ये टूल है और इस टूल से आप क्या कर रहे हो बच्चों, इस टूल से आप मशीनिंग प्रोसेस कर रहे हो। इस टूल से आप कैसा प्रोसेस कर रहे हो सर, इस टूल से आप मशीनिंग प्रोसेस कर रहे हो। तो याद रखना अगर आपके पास मटेरियल डक्टाइल है, कैसा मटेरियल है, अगर मटेरियल कैसा है, डक्टाइल है, डक्टाइल के साथ याद रखिएगा कटिंग स्पीड लो है, ओके, मटेरियल डक्टाइल है और जो आप कटिंग स्पीड इस्तेमाल कर रहे हैं बच्चों, अगर वो लो कटिंग स्पीड है तो फिर बनने वाली जो चिप होती है वो इस टूल से जाके चिपक जाती है। तो बनने वाली चिप टूल से जाके चिपक जाती है बच्चों। फिर इस टूल से जो चिप बनेगी उसे बोला जाएगा chip with built up edge. Built up edge का मतलब नई बनी हुई एज से बात। तो बिल्टअप एज हमेशा डक्टाइल मटेरियल में बनती है। कब बनती है? जब इसको स्पीड लो कर देते हैं। इसीलिए सवाल का सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ कि बिल्टअप एज की चिप बनेगी ductile material at low speed, ductile material at low speed, option number B. Next time 40 बच्चों 44 नंबर बोला जा रहा है कि अमेरिकी सिस्टम में 10 12 8 6 15 20 3, है ना। फिर वही बात है, 12 क्या है, मैंने रिप्रेजेंटेशन आपको एक बार अच्छे से समझा दिया, बार बार वही चीज लिखने की मुझे जरूरत नहीं है। अब इधर देख लो, अब इनके हिसाब से 12 कहां है सर, 12 है दूसरे नंबर पे, देखो 12 दूसरे नंबर पे। तो याद करो मैंने आपको कहा था कि सबसे पहले होता है alpha B back rake angle, फिर आता है alpha S side rake angle. तो सही उत्तर बताइए किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ, साइड रेक एंगल के साथ। यानी जो 12 है ये तुम्हारा साइड रेक एंगल होगा, है ना। बैक रेक एंगल कितना होगा सर, 10 डिग्री होगा। फिर साइड कटिंग एज एंगल, देखो एक होता है end cutting edge angle, side cutting edge angle, तो साइड कटिंग एज एंगल 20 डिग्री होगा। Side clearance angle, clearance angle बोलिए, है ना, या फिर रिलीफ एंगल बोलिए। तो बच्चों एंड रिलीफ एंगल ये, साइड रिलीफ एंगल ये, तो आप कह सकते हो साइड रिलीफ एंगल हमारा 6 डिग्री हो जाएगा। तो आपको इस तरह से टूल का नॉमेनक्लेचर देकर टूल के बारे में बहुत सारी बातें पूछी जा सकती है, आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आइए धातु के काटने की प्रक्रिया में चिप उपकरण और उस क्रम में कार्य के बीच वितरित ऊष्मा का अनुपात कितना होना चाहिए, है ना। बहुत बढ़िया सवाल। तो मैंने अभी अभी बताया है कि जब आप लोग कटिंग प्रोसेस करते हो तो चिप और उस क्रम में कार्य के बीच विस्तृत ऊष्मा का अनुपात कितना होना चाहिए। तो कहना चिप लगभग ले जाती है 80% और बाकी टूल और उसके अलावा वर्क पीस वो 10-10% ले जाती है। तो 45 का ऑप्शन नंबर ए के साथ जाने वाला है। नेक्स्ट आइए बच्चों, 46 नंबर सवाल देखिए क्या है। इनमें से निम्नलिखित में से, सर निम्नलिखित में से बोला जा रहा है कि किसने उपकरण सामग्री काटने की गर्म कठोरता, जिसको आप बोलते हैं हॉट हार्डनेस का बढ़ने का सही क्रम बताइए। मतलब टूल की जो हॉट हार्डनेस होती है, जिसको बोलते हैं आप अतिरक्त क्षमता, सर उसका बढ़ने का क्रम बताइए हॉट हार्डनेस का, है ना। तो आपको पता है कि सबसे पहले हाई स्पीड स्टील आएगा, डायमंड सबसे लास्ट में आएगा, तो कार्बाइड आएगा, फिर डायमंड आएगा। ये देखिए ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाएगा, सी वाला उत्तर। भाई सबसे पहले आता है जो छोटे स्तर का टूल होता है वो हाई स्पीड स्टील, फिर कार्बाइड और फिर हमारा डायमंड, ऑप्शन नंबर सी, है ना। क्योंकि इन्होंने बढ़ता क्रम पूछा है, घटता नहीं। सैंतालीस नंबर देखिए, एक मशीनिंग ऑपरेशन की कटिंग को दुगना कर दिया जाए, कटिंग स्पीड दुगनी कर दी जाए, तो जीवन का जो मूल्य है, जीवन का मूल मतलब टूल लाइफ, वो एक बटे आठ हो जाती है। मतलब यह है कि कटिंग स्पीड को जब आप कितना कर देते हो, दोगुना कर देते हो, तो बच्चों देखो टूल की जो टूल लाइफ हो जाती है वो कितनी हो जाती है, टी बाई एट हो जाती है। तो टेलर टूल लाइफ में एन की वैल्यू बताइए क्या है, है ना। बच्चों ये टेलर टूल लाइफ क्या होती है, तो वो जो इक्वेशन आपने पढ़ी ना अभी अभी, कौन सी, वी वन टी वन की पावर एन बराबर वी टू टी टू की पावर एन, इसी को बोला जाता है टेलर टूल लाइफ इक्वेशन। यही है हमारी टेलर टूल लाइफ इक्वेशन। अब सुनो, वी वन की जगह आपको कितना लिखना पड़ेगा सर, वी वन की जगह वी लिखना होगा, टी वन की जगह टी लिखना होगा, वी वन की जगह वी, टी वन की जगह टी, वी टू की जगह टू वी और टी टू की जगह है, यहाँ टी टू होना चाहिए था, टी टू की जगह T by eight, T by eight की पावर बताइए कितना करना पड़ेगा, एन, है ना। अब सवाल को सॉल्व करके देख लीजिए एन कितना आएगा, बहुत इजी सवाल होते हैं ये सब, है ना। तो ये से ये कैंसिल, टी की पावर एन से टी की पावर एन कैंसिल। सर यहाँ वन बचेगा, देखो आपने दो से वी को कैंसिल कर दिया, वी से ये वी कैंसिल हो रहा, टी की पावर एन से टी की पावर एन, दो नीचे आ जाएगा एक बटे दो, और यहां हो जाएगा एक बटे आठ की पावर एन। अब मेरी बात सुन लो, आपको एन की वैल्यू चाहिए, निकल आएगा। सर ये जो एक बटे आठ है ना, क्या मैं इस एक बटे आठ को दो की पावर तीन, है ना, और तीन जब ऊपर चला जाएगा दो की पावर थ्री एन कर सकता हूं। यहां एक बटे दो की पावर कितना है वन, और वहां एक बटे दो की पावर कितना है बच्चों थ्री एन। तो इसका मतलब यह हुआ कि थ्री एन बराबर बताइए कितना हो जाएगा वन, तो एन बराबर बताइए कितना हो जाएगा सर एक बटे तीन हो जाएगा। तो ये हमारे घातांक निकालने का कॉन्सेप्ट होता है। कभी आपके सामने इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो एकदम रेडी रहिए कि ये सवाल कैसे लगाया जा रहा है। अरे चलो आ जाइए नेक्स्ट।
अड़तालीस नंबर बच्चों, 48 नंबर बोला जा रहा है कि चिप ब्रेटर आर यूज्ड, यानी चिप ब्रेटर का इस्तेमाल हम लोग कब करते हैं। देखो होता क्या है कि जब आप लेथ मशीन में काम करते हो ना, तो लेथ मशीन में काम करते समय हमारे पास मटेरियल कई बार डक्टाइल भी होता है। कैसा होता है? डक्टाइल। तो डक्टाइल मटेरियल जब निकालते हैं बच्चों तो चिप हमारी ऐसे लगातार बनती है, ऐसे लगातार, और लगातार चिप मशीन में फंस भी सकती है, लगातार चिप मशीन में फंस भी सकती है। तो उसे फंसने से रोकने के लिए हम लोग चिप ब्रेटर लगाते हैं। चिप ब्रेटर का काम क्या है? सिर्फ चिप, इस लंबी चिप को एक निश्चित लंबाई के बाद तोड़ देना, है ना। तो चिप को तोड़ना बोल लो, तो चिप को छोटे छोटे खंडों में तोड़ देना सर, यही तुम्हारे चिप ब्रेटर का काम होता है ऑप्शन नंबर बी के साथ, ताकि ये चिप ना फंस ना पाए। ओके, नेक्स्ट आइए। सभी उद्देश्यों के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाली अठारह चार एट ये हमारा हाई स्पीड स्टेनलेस स्टील होता है। ये बड़ा फेमस स्टेनलेस स्टील है, याद रखना। अठारह चार एक जो होता है बच्चों वो हाई स्पीड स्टेनलेस स्टील होता है, है ना। मैं इसमें परसेंटेज बता देता हूं कि जब हम लोग हाई स्पीड स्टेनलेस स्टील की बात करते हैं कि बताइए इसमें क्या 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 है, तो कहना इसमें 18% सर टंगस्टन होता है, 4% बताइए क्या होता है, क्रोमियम होता है, और बच्चों मेरे 1% बताइए क्या होता है, वेनेडियम। कई बार इसमें कार्बन की मात्रा भी पूछी जाती है, तो परसेंटेज ऑफ कार्बन अगर कोई पूछे तो कितना बताना है, 0.7% बताना है। परसेंटेज ऑफ कार्बन पूछा जाएगा तो कितना बताना है, 0.7% बताना है। ओके, तो आंसर बताइए किसके साथ जाएगा, अठारह चार एक। ये देखो 18 को आपको टंगस्टन बताना है, 4 को क्रोमियम बताना है, 1 को वेनेडियम बताना है, है ना। तो ये रहा तुम्हारा उनचासवां नंबर सवाल और ये रहा आपका पचासवां नंबर सवाल। एक मिलिंग कटर को काटने की गति 35 मीटर पर मिनट है, यदि आरपीएम 400 हो तो कटर का व्यास बता दो। सबसे पहले आप इस सवाल में ये देखिए कि गति कितनी लिखी है, तो कहना मेरे भाई गति लिखी है मीटर प्रति मिनट में, तो आप सीधा सीधा कहना कि अगर मीटर प्रति मिनट में है तो pi D N divide by one thousand कर दो sir, pi D N divide by one thousand कर दो। हो सर सी की वैल्यू कितनी है 35, पाई, पाई की जगह हम लोग बाईस बटे सात लिख सकते हैं, बाईस बटे सात। और डायमीटर आपको निकालना है मेरे दोस्त, एन की वैल्यू कितनी है सर, एन की वैल्यू है 400 और डिवाइड बाई एक हजार, डिवाइड बाई एक हजार, है ना। तो 35 और इसके अलावा चलो भैया अब देखो डेटा कुछ ऐसा बन गया कि ये सॉल्व होने में बड़ी मुझे तकलीफ दे रहा। क्यों तकलीफ दे रहा भैया? क्योंकि 35 जो है ना वो 22 से कैंसिल होने वाला नहीं है, और अगर 35 22 से कैंसिल होने वाला नहीं है तो थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। लेकिन मैं एक जुगाड़ लगा सकता हूं। मालिक कैसा जुगाड़ लगा सकते हो? एक काम कर सकते हैं, इस पाई की जगह पर बाईस बटे सात की जगह पे मैं तीन दशमलव एक चार लग दूं पहले तो, कितना रख दूं सर? तीन दशमलव एक चार रख दूं। हमने हमने बाईस की जगह पे देखो बच्चों क्या किया, तीन दशमलव एक चार रख दिया। क्या जुगाड़ लग रहा है इससे? इससे अप्रोक्सीमेशन का जुगाड़ लग रहा है। कैसे देखो तीन दशमलव एक चार और इसको अगर मैं ग्यारह से कैंसिल करूं, यानी यहां ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दूं तो ग्यारह तिया तैतीस और चौदह का मल्टीप्लाई अगर ग्यारह में करेंगे तो अप्रोक्स कैंसिल हो रहा है ना, तो मैं ये कह सकता हूं कि इनका और इनका मल्टीप्लाई है, इनका इनका कैंसिल होना वो लगभग ग्यारह में जाएगा, अप्रोक्स ग्यारह में। इसके अलावा देखो यहां से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दो तो फाइनली डी बराबर हो जाएगा तुम्हारा एक सौ दस, इधर जाएगा बटे चार, एक सौ दस बटे चार। सर एक सौ दस मतलब पचपन और पचपन का आधा लगभग छब्बीस, तो छब्बीस के आसपास वाला उत्तर होना चाहिए। अप्रॉक्स जो आंसर आ रहा है बच्चों वो छब्बीस एम एम आ रहा है, देख लो, है ना। अब छब्बीस एम एम के देखो सबसे पास वाला उत्तर कौन सा है, तो कहना छब्बीस एम एम के बहुत पास वाला आंसर जो है वो अट्ठाईस एम एम है, इसीलिए इस प्रश्न का सही उत्तर हमारा अट्ठाईस एम एम के साथ जाना चाहिए। अरे अट्ठाईस एम एम आ भी जाएगा, अरे ये वैल्यू जो है थोड़ी सी कम होगी और फिर उसके बाद जो है अप्रोक्स आ जाएगा अट्ठाईस एम एम, ठीक है। तो यहां पर मैंने देखो लेथ मशीन के पचास धमाकेदार क्वेश्चन सॉल्व कराए। आप देखो जितना भी प्रीवियस ईयर पे में पूछा गया डेटा था वो सब कुछ मैंने सॉल्व करा दिया, सब कुछ, एवरीथिंग। इसके अलावा मैं फिर से एक बार बता दूं कि आज आप लोगों की ये क्लास हो चुकी है, लेकिन कल आपकी दिवाली है, तो पाठशाला की टीम की ओर से आप सब लोगों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। बच्चों कल हमारा ऑफिस बंद रहेगा, इसलिए कल क्लास नहीं होगी, कल हम लोग मजे करेंगे। और मंडे भी हो सकता है कि मंडे बेसिक साइंस की क्लास चलेगी, है ना। और फिर मतलब एक दो दिन शेड्यूल थोड़ा गड़बड़ हो सकता है, बाकी आपकी क्लास फिर पंद्रह के बाद से रेगुलर हो जाएगी, बारह तेरह चौदह, चौदह से रेगुलर हो जाएगी, है ना। बाकी मैं फिर से एक बार बता दूं आप लोगों को, आप सब लोगों के लिए दिवाली ऑफर अनाउंस हो चुका है, तो जिन्होंने अभी तक लाभ नहीं उठाया एक बार आप सारे दाम देख लो, सारे डिस्काउंट देख लीजिए, सारे कोर्सेज देख लीजिए। आपको जब भी कभी ये बैचेस ज्वाइन करने हो उसके लिए कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है दोस्त मेरे, और योडी टेन कूपन कोड लगा के आप बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। फिर भी किसी तरह की कोई दिक्कत आती है तो एक नंबर लिख लीजिए, छियानवे छियानवे एक सौ दो चार सौ ग्यारह। अरे इसके अलावा एक और नंबर लिख लीजिए, कई बार एक नंबर बिजी बताता है, फोन नहीं उठ पाता है, है ना, इतनी सारी कॉल्स होती हैं। बच्चों एक और नंबर लिख लीजिए, तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ साठ, आप इस पर भी फोन कर सकते हैं, ठीक है। चलो फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। एक बार फिर से पाठशाला टीम की ओर से आप सब लोगों को ढेर सारी बधाइयां। Thank you very much.